सरपंच चुनावों की सरगर्मियाँ तेज, घरों की चौखट से लेकर चाय की दुकान तक हर जगह चुनावों की चर्चाएँ। सरपंचों की दावेदारी करने वाले चल रहे हैं चौसर की चाल। गोटियाँ अपने पक्ष में डलवाने के लिए हो रही है पंच पटेलों की मान मनोहार। गांवों में सियासी रंग का कौन असली रंगरेज। देखिए पंचायत चुनाव से जुड़ी हर खबर DPK NEWS पर। गाँव की सरकार लगातार। नमस्कार, मैं आपके साथ हर्ष चौधरी। गाँव की सरकार बुलेटिन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। राज्य निर्वाचन आयोग ने गुरुवार को पंचायत चुनाव से जुड़ा एक अहम आदेश जारी कर प्रथम चरण की तीन हजार आठ सौ सैंतालीस ग्राम पंचायतों में निर्विरोध चुने जाने वाले पंच सरपंचों के परिणामों की घोषणा नहीं करने का आदेश दिया है। आयोग ने निर्देशों की पालना के लिए संबंधित रिटर्निंग अधिकारियों को दिशा निर्देश प्रदान कर दिए। राज्य निर्वाचन आयोग ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद यह अहम आदेश जारी किया है। दरअसल राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से 26 दिसंबर 2019 को घोषित कार्यक्रम के अनुसार प्रथम चरण के लिए नामांकन पत्र प्राप्त करने का कार्य 8 जनवरी को पूरा हो चुका है। इन नामांकन पत्रों की जाँच व नाम वापसी की तारीख 9 जनवरी यानी आज रखी गई है। जाँच व नाम वापसी उपरांत कुछ ग्राम पंचायतों में पंच सरपंच के पद पर निर्विरोध निर्वाचन की स्थिति आ सकती है, लेकिन एक दिन पहले बुधवार को ही पंचायत के पुनर्गठन को लेकर आए सुप्रीम कोर्ट के फैसले को ध्यान में रखते हुए आयोग ने ये निर्देश जारी किए। सुप्रीम कोर्ट ने गत 1 दिसंबर को हुए ग्राम पंचायत के संशोधित पुनर्गठन को सही मानते हुए बुधवार को जोधपुर हाईकोर्ट के आदेश पर रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले में राज्य सरकार को एक बड़ी राहत मिली है। वहीं इस फैसले के बाद अब राज्य निर्वाचन आयोग भी पंचायत चुनाव के चौथे चरण में बड़ा बदलाव कर सकता है। आयोग शेष रह रही एक सौ अठानवे ग्राम पंचायतों के चुनाव चौथे चरण में करवा सकता है। इसके लिए राज्य चुनाव आयोग ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद राज्य सरकार से रिपोर्ट मांगी है। इसके लिए पंचायती राज विभाग को भी एक पत्र लिखा गया है। तो खबर नीमका थाना से। पंचायत चुनावों के लिए सरपंच व वार्ड पंचों ने नामांकन दाखिल किया। गणेश्वर गाँव सहित गावड़ी, चीपलाटा, दीपवास, आगरी क्षेत्र में बुधवार को सरपंच पद व वार्ड पंच दावेदार प्रत्याशियों ने अपने समर्थकों के साथ नामांकन रैली में पूरी ताकत झोंक दी।
कोई सजे धजे ऊँट की सवारी कर ढप चंग धमाल नाचते गाते घर से रवाना हुए। जब महिला सरपंच प्रत्याशी बेटा बहू ऊँट की सवारी कर घर से रवाना हुई तो खोखा बैठी सास बहू को झुक झुक देख रही थी। ससुर ढपचंग धमाल पर रैली में नाच रहा था। जेठ जेठानी ननंद समर्थक जीत के नारे लगा रहे थे। ऐसा नजारा देख हर कोई बेटा बहू का हौसला बुलंद कर रहा था। आगरी में सरपंच पद दावेदार महिला प्रत्याशी अनीता सैनी ने भी ऊँट की सवारी कर रैली के रूप में नामांकन भरने पहुँची तो समर्थकों ने ढपचंग पर जमकर खुशियाँ जाहिर की। गणेश्वर में तेरह महिला सरपंच प्रत्याशियों ने नामांकन दाखिल किए, वहीं वार्ड पंचों ने 27 नामांकन दाखिल किए, जिसमें तीन निर्विरोध वार्ड पंच चुने गए। आगरी में महिला सरपंच प्रत्याशी तेरह ने नामांकन दाखिल किए तो वहीं वार्ड पंचों ने 27 नामांकन दाखिल किए, जिसमें तीन वार्ड पंच निर्विरोध चुने गए। तो खबर रावला मंडी से। ग्राम पंचायत आठ पीएचडी बी रावला मंडी के 17 जनवरी को होने वाले चुनाव के लिए बुधवार को नामांकन प्रक्रिया में 19 उम्मीदवारों ने अपने पर्चे दाखिल किए। सरपंच प्रत्याशी सुरजीत सिंह बरोका ने अपने समर्थकों के साथ ढोल नगाड़ों के साथ रैली के रूप में पहुंचकर नामांकन फार्म भरा। सरपंच प्रत्याशी कृष्ण चांदोरा ने भी अपने समर्थकों के साथ पहुंचकर पर्चा भरा। सरपंच प्रत्याशी बोहर सिंह ने अपना नामांकन दाखिल करने के बाद मुख्य बाजार में अपने समर्थकों के साथ जनसंपर्क भी किया। खबर घड़साना से, जहाँ ग्राम पंचायत 12 एमएलडी में चुनावी सरगर्मियाँ तेज हो गई। चुनाव सरपंच उम्मीदवार सुमन बावरी को भारी समर्थन मिल रहा है। 12 एमएलडी ग्राम पंचायत की ग्रामवासियों का समर्थन मिल रहा है। आज देर शाम ग्रामवासियों ने अनारों से तोला। इस दौरान ग्रामवासियों ने नारे भी लगाए। वहीं हमारा सरपंच कैसा हो, सुमन बावरी जैसा हो। गौरतलब है कि सुमन बावरी मक्खन सिंह बावरी की पुत्र वधु है और वहीं इस अवसर पर सुमन बावरी ने कहा कि आपकी बेटी हूँ और आपके आशीर्वाद और पंचायत के चहुमुखी विकास के इरादे के साथ आप सबके बीच में हूँ और आपका आशीर्वाद मिला तो विश्वास दिलाती हूँ घड़साना पंचायत समिति की सबसे सुंदर और स्वच्छ ग्राम पंचायत बनाने का कार्य करूंगी और 12 एमएलडी ग्राम पंचायत खेल और शिक्षा में एक नई ऊंचाइयों की ओर छूता हुआ आपको दिखाई देगा। मैं ऐसा प्रयास करूंगी।
पंचायत बारह मेल्डी की सभी ग्रामवासियों को एवं दो सौ इक्यासी हेड के निवासियों को एवं दस एमएलडी के सभी ग्रामवासियों एवं भाइयों को एवं समस्त ढाणियों के सभी बुजुर्गों को, सभी बड़े भाइयों को मैं तहे दिल से प्रणाम करती हूँ।
मैं सभी का ही बहुत बहुत आभारी रहूँगी कि उन्होंने मुझे सरपंच पद उम्मीदवार के रूप में मुझे चुना, उस लायक मुझे समझा। इसलिए मैं सभी ग्रामवासियों का, ग्राम पंचायत बारह मेल्डी के सभी भाई बहनों का तहे दिल से निवेदन कर प्रणाम करती हूँ।
तो खबर बाड़मेर के केकड़ से, जहां हॉट सीट बनी ग्राम पंचायत केकड़ की सीट गीता चौधरी ने मुख्यालय पर रिटर्निंग अधिकारी के सामने अपना नामांकन दाखिल किया। चौधरी के साथ भारी संख्या में ग्रामवासी व जनप्रतिनिधि और गणमान्य नागरिक उपस्थित रहे। इससे पहले एक बजे चौधरी के निवास स्थान से नामांकन रैली के रूप में काफिले के साथ रवाना हुए। नामांकन के बाद चौधरी ने गांव के विकास मॉडल का विजन आमजन के सामने रखा। मौके पर उपस्थित जनसमूह ने चौधरी को भरपूर समर्थन देने का भरोसा भी दिलाया। तो खबर जैसलमेर जिले से, जहां सांकड़ा पंचायत समिति की नवगठित ग्राम पंचायत इंदिरा नगर में सरपंच व पंच उम्मीदवारों का पहले राउंड का नामांकन सरपंच व पंच उम्मीदवारों के जत्थे पहुंचे, तो वहीं ग्राम पंचायत इंदिरा नगर के उम्मीदवारों में भारी जोश और उत्साह देखने को मिला। जबकि ग्राम पंचायत इंदिरा नगर में सरपंच उम्मीदवार सत्रह और वार्ड पंच उम्मीदवार सोलह में है। उम्मीदवारों में भारी जोश और उत्साह देखने को मिला, जबकि पक्ष में वोटर लगा रहे थे जोरदार नारे। जबकि ग्राम पंचायत इंद्रनगर में सरपंच सीट ऐसी होने के कारण बड़ा ही दिलचस्प त्रिकोणीय मुकाबला भी देखने को मिल रहा है। जबकि ग्राम पंचायत इंदिरा नगर में वार्ड छह होने के कारण सैकड़ों उम्मीदवार अपना भाग्य आजमा रहे हैं और ग्राम पंचायत इंदिरा नगर में कुल वार्ड छह है और हर वार्ड में तीन तीन उम्मीदवार अपना भाग्य आजमा रहे हैं। तो खबर भीलवाड़ा से, जहां सुप्रीम कोर्ट द्वारा भीलवाड़ा जिले की बदनौर पंचायत समिति को यथावत रखने के आदेश पर बुधवार को कस्बे वासियों ने चौराहे पर जमकर आतिशबाजी की। इस दौरान आसीन विधायक जबर सिंह सांखला ने लोगों को बधाई देते हुए मिठाइयां भी खिलाई। विधायक जबर सिंह ने सांखला ने कहा कि बदनौर पंचायत समिति बनने पर मंगरा क्षेत्र व बदनौर तहसील का चहुमुखी विकास होगा और क्षेत्र की जनता को सुविधाएं प्रदान होगी। साथ ही क्षेत्रवासियों को विश्वास दिलाया कि पंचायत समिति मुख्यालय पर शिक्षा, चिकित्सा आदि समस्याओं को दूर करने के लिए भरपूर प्रयास किए जाएंगे।
पिछले दिनों बदनौर सहित छह पंचायत समितियों की घोषणा करी थी राजस्थान में, जिनमें कुछ राजनीतिक दलों द्वारा उन, क्योंकि उनको भय था कि बदनौर की जनता से शायद वो डरते हैं कुछ लोग, इसलिए उन्होंने हाई कोर्ट का सहारा लेकर के कोर्ट में जाकर के स्टे लिया था वहाँ से। लेकिन माँ बेराट भवानी की कृपा बदनौर पंचायत समिति क्षेत्र में जितनी भी जो जनता आती है, छत्तीसी जात के लोग, शायद बेराट भवानी की कृपा इन लोगों के ऊपर थी और हमारे ऊपर थी और उनकी इच्छा कुछ और ही थी। और मैं पूरा विश्वास से कह सकता हूँ कि जो कानून व्यवस्था जो है, कानून में हमारी पूरी आस्था है, हमें पूरा भरोसा था सुप्रीम कोर्ट पे कि भी सरकार कोर्ट जो है सरकार के पक्ष में और हम सभी लोगों के पक्ष में, हम सबकी पवित्र भावना थी, हम सब सबकी और पवित्र मन से हम सब लोग यहाँ लगे थे। बैराट विकास समिति जो यहाँ की है बदनौर की, वो भी धरने पे बैठे थे। वरिष्ठ यहाँ के जो कार्यकर्ता हैं वो, हम सब की एक शुद्ध भावना थी, पवित्र भावना थी, सबकी शुद्ध भावना का भगवान ने भी आदर किया, भगवान ने भी हमारे ऊपर कृपा करी और सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया और हमारे पक्ष में आया। इसके लिए मैं सुप्रीम कोर्ट का भी बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। साथ ही सभी जो क्षेत्रवासी यहाँ क्षेत्रवासी यहाँ है, इन सभी को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ और पूरे क्षेत्र में, केवल बदनौर क्षेत्र में ही नहीं, पूरे आसिंद हुरडा विधानसभा क्षेत्र में हर्ष की लहर है।
तो खबर बाड़मेर के आसोतरा से, जहाँ कड़ाके की सर्दी में भी पंच व सरपंच की सरगर्मियाँ तेज है। पंचायती राज चुनावों को लेकर बुधवार को सरपंच व पंच उम्मीदवारों के पहले राउंड का नामांकन हुआ। पंच व सरपंच उम्मीदवारों के नामांकन भरने के लिए राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय आसोत्रा में अल सुबह साढ़े दस बजे से साढ़े चार बजे समय अनुसार पंच और सरपंचों ने आवेदन किए। अल सुबह ही सर्दी में ही आवेदन के लिए स्कूल परिसर में पहुँच गए। वहीं बीएलओ ने बताया कि सरपंच के पंद्रह आवेदन किए गए और पंचों के लिए पैंसठ आवेदन जमा किए गए। उम्मीदवारों में भारी जोश और उत्साह देखने को मिला। वहीं आवेदन के पूरे दिन शांति का माहौल रहा। वहीं गुरुवार को सुबह दस बजे से तीन बजे तक नाम वापसी लिया जाएगा। तो खबर घड़साना से, जहाँ नामांकन रैली में खुशप्रीत कौर अपने हजारों ग्रामीणों के साथ फार्म भरने पहुँची तो उनके साथ उनके पति पूर्व सरपंच रहे जसपाल गिल के जनता के बीच में हमेशा ही सक्रिय रहे हैं, इसलिए जनता का प्यार देख विपक्षियों के होश उड़ गए। ऐसे उम्मीदवार थे जो सरपंच के नामांकन से पहले ही मैदान से बाहर हो गए। पूर्व सरपंच रहे जसपाल गिल ने हर दुख में जनता के साथ रहे हैं और हर गरीब वर्ग के साथ खड़े नजर आए। जसपाल गिल राजनीति में भी अच्छी पकड़ है और सरपंच न रहते हुए भी हमेशा से ही हर गरीब को न्याय मिला है। तो इसी के साथ गाँव की सरकार बुलेटिन में इतना ही और पंचायत चुनाव से जुड़ी हर खबर के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए DPK NEWS. नमस्कार।
सरपंच चुनावों की सरगर्मियां तेज, घरों की चौखट से लेकर चाय की दुकान तक हर जगह चुनावों की चर्चाएं। सरपंचों की दावेदारी करने वाले चल रहे हैं चौसर की चाल। गोटियां अपने पक्ष में डलवाने के लिए हो रही है पंच पटेलों की मान मनोहार। गांवों में सियासी रंग का कौन असली रंगरेज, देखिए पंचायत चुनाव से जुड़ी हर खबर DPK NEWS पर। गांव की सरकार लगातार।